नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे एचपी में हुई टीजीटी टेट जो आर्ट्स की परीक्षा हुई है उसकी जो आंसर की है उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे। और इस वाली वीडियो में हम पूरे जो भी आपके 150 प्रश्न आए थे उनको डिस्कस करने चाह रहे हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। अगर इसमें मुझसे कुछ गलती हो जाए दोस्तों तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। मेरी जानकारी के अनुसार जो उत्तर सही थे वो मैंने आपको बताने की कोशिश की है। यहाँ पर देखिए प्रश्न संख्या एक है, बुद्धि का स्पीयरमैन परिभाषा में जी कारक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर सी, सामान्य बुद्धि। एक पाँच वर्षीय बालक की मानसिक आयु छः वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी, तो ये होगा 120, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया? तो बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन किया गया था देखिए विकल्प नंबर डी, जॉन ड्यूबी के द्वारा। ठीक है, प्रश्न संख्या चार है, गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही है। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए अधिगम या फिर सीखना, लर्निंग। प्रश्न संख्या पाँच है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत हावर्ड गार्डनर द्वारा दिया गया था? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है बहुविधि सिद्धांत। सभी के लिए विद्यालय में सभी के लिए शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रचार वाक्य हो सकता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा समावेशी शिक्षा। डिस्कैलकुलिया नामक अधिगम अशक्तता संबंधित है। तो ये आपका देखिए विकल्प नंबर बी, गणितीय विकार से। तो यहाँ से हर बार एक जो अक्षमता वाला है वो पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, जब कोई परीक्षण व्यक्ति की योग्यता का मापन निरंतर और सही रूप में करता है तो वह परीक्षण क्या कहलाता है? तो इसका जो सही उत्तर था देखिए वो है विश्वसनीय, विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है विकल्प नंबर डी, सही या गलत। नेक्स्ट देखिए, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो उत्तर है वो विकल्प नंबर ए या बी में से सही होना चाहिए था। तो मेरे ख्याल से इसका जो सही उत्तर है देखिए वो विकल्प नंबर ए ही होगा। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या ग्यारह, एक विद्यार्थी द्वारा विज्ञान की कक्षा में सीखी गई अवधारणा का उपयोग सामाजिक विज्ञान की कक्षा में किया गया, यह एक प्रकार है। तो यह है धनात्मक अधिगम स्थानांतरण। व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी में, बुद्धि में भी, अभिवृत्ति में भी और लैंगिक भिन्नता में भी। प्रश्न संख्या तेरह है, बालक की मानसिक आयु व शारीरिक आयु दोनों सात वर्ष हैं, उसे किस वर्ग में वर्गीकृत किया जाएगा? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए सामान्य बुद्धि में।
क्लियर है। प्रश्न संख्या चौदह है, निम्नलिखित में से क्या एक प्रतिभाशाली शिक्षार्थी की विशेषता है? तो देखिए प्रतिभाशाली विद्यार्थी की जो विशेषता है वो है विकल्प नंबर बी, यदि कक्षा की गतिविधियां पर्याप्त रूप से चुनौतीपूर्ण नहीं होती तो वह उत्तेजित महसूस करता है और ऊब सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है प्रश्न संख्या पंद्रह, कथानक संप्रत्यक्षण या परीक्षण जिसको टी ए टी कहते हैं, एक प्रक्षेपी तकनीक है जिसका उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है व्यक्तित्व को मापने के लिए, विकल्प नंबर ए। प्रश्न संख्या सोलह है, देखिए विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो देखिए विकास के संदर्भ में जो कथन सत्य नहीं है यह आपका विकल्प नंबर बी, विकास उकसाने या बढ़ावा देने से नहीं होता। ठीक है, नेक्स्ट है, विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में अलग अलग होती है, परंतु ये डैश डैश का स्वरूप का पालन करती है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, अप्रत्याशित। मनोविज्ञान में सबसे पुरानी विधि है, यह है आत्मनिरीक्षण। ठीक है, मनोविज्ञान की प्रथम पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विलियम जेम्स, नाइनटीन का क्या होगा, बी होगा। प्रश्न संख्या बीस है, देखिए अनुवांशिकता के असली वाहक हैं, तो ये हैं गुणसूत्र। प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ये किया गया था, था थॉर्नडाइक के द्वारा, विकल्प नंबर सी। प्रश्न संख्या ट्वेंटी टू है, देखिए उस सिद्धांत का नाम बताइए जो समस्या के आकस्मिक समाधान की वकालत करता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, सूझ का सिद्धांत। प्रश्न संख्या ट्वेंटी थ्री है, देखिए शिक्षक ने रीता से कहा कि उसने गृह कार्य पूरा नहीं किया है, अतः उसे खेल की कक्षा से वंचित रखा जाएगा। यह उदाहरण है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी, नकारात्मक पुनर्बलन का। ठीक है, नेक्स्ट है फ्रायड के अनुसार व्यक्तित्व का कौन सा तत्व सुखवादी सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, अहम। ठीक है, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? आउट ऑफ द जो बॉक्स चिंतन है देखिए ये आपका अपसारी चिंतन, विकल्प नंबर बी, सॉरी विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या अट्ठाईस से देखिए, मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर मन का त्याग किया, फिर उसने अपनी चेतना को त्यागा, उसने अभी भी एक ढंग के व्यवहार को अपनाया हुआ है। यह किसने कहा है? तो देखिए ये वाला कथन कहा है विकल्प नंबर सी, वुडवर्थ ने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी नाइन, समाजीकरण की प्रक्रिया में शामिल है। समाजीकरण की प्रक्रिया में जो शामिल है देखिए वो है ये सभी, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। पियाजे ने शैशवावस्था को क्या कहा है? उन्होंने कहा है इसको संवेदी प्रेरक अवस्था, विकल्प नंबर ए थर्टी का सही उत्तर होगा।
फिर इंग्लिश सेक्शन है हमारा दूसरा, उसमें देखिए सबसे पहले ये कहते हैं कि सूटेबल अल्टरनेटिव देनी है आपने कंप्लीट इस सेंटेंस को करने के लिए, ठीक है। She told me that she go to Mumbai next month, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प number C, she would go to Mumbai. Next है he went there so that he borrow money, तो यहाँ पर होगा माइट, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। थर्टी थ्री है देखिए शी, उसके बाद है work hard if she wants to top the merit list, तो यहाँ पर होगा she must, ठीक है। थर्टी थ्री का देखिए क्या होगा विकल्प नंबर बी। प्रश्न संख्या थर्टी फोर से थर्टी सेवन तक ये बोलते हैं कि out of the four alternatives choose the one which can be substituted for the given word sentences. तो देखिए थर्टी फोर कहता है कि soldiers who fight the horseback, तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, है ना। नेक्स्ट है thirty five, property inherited from one's fathers और एंसेस्टर्स, तो उसको कहते हैं पैट्रीमनी, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। थर्टी सिक्स है देखिए practice of having many wives, तो उसको कहते हैं आपका पोलीगेमी, ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। थर्टी सेवन है a person who abstain completely from alcoholic drinks, तो ये आपका टिटोलर, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। थर्टी एट है देखिए इसमें क्या कहते हैं कि identify the tense of the following sentences, Sita has got the job, तो ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या थर्टी नाइन, अपोजिट मीनिंग आपने देखने हैं सेशन का, इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, ठीक है, रिन्यूअल। उसके बाद स्पीरियस, तो ये है आपका विकल्प नंबर डी इसका सही होगा, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या हैं इसके अपोजिट हैं। नेक्स्ट देखिए कर्ब, सी यू आर बी, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी रिस्ट्रेन। फोर्टी टू से फोर्टी फोर तक कहते हैं कि following sentences in words phrase is written in bold, for each bold part four words phrase are listed below each sentence, choose the word nearest in meaning to bold part, है ना, नियरेस्ट मीनिंग आपने देखना है। The collector has yet not relinquished his charge, तो यहाँ पर विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा गिव अप, ठीक है। नेक्स्ट देखिए businessman who lack acumen can not be expected to be very successful, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी शार्पनेस। नेक्स्ट है he is so garrulous that all sober people avoid his company, तो ये होगा टॉकेटिव, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। पैंतालीस से सैंतालीस तक आपने जो एक्टिव और पैसिव वॉइस है उनको चेंज करना है, ठीक है। फोर्टी फाइव है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा the students were laughing at the old man, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प number A, the old man was being laughed at by the students.
फोर्टी सिक्स है, one must keep one's promises, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प number D, one's promises must be kept, ठीक है। फोर्टी सेवन है, शॉपकीपर लोअर द प्राइसेस, ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प number B, the prices were lowered by the shopkeeper, ठीक है। फोर्टी सेवन का क्या होगा विकल्प नंबर बी। फोर्टी एट और फोर्टी नाइन में ये बोलते हैं choose the correct alternative out of the four options to fill in the blank. Some animals have unique, तो यहाँ पर आएगा देखिए characteristics to allow them to survive in extreme weather conditions. अगर आपको लगता है दोस्तों कि कुछ प्रश्न मुझसे गलत हो रहे हैं, हो सकता है गलत हो जाएं, तो आप वो भी मुझे बेझिझक कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फोर्टी एट का यहाँ पर होना चाहिए करैक्टरिस्टिक्स, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए forty nine, man is essentially a social animal, ठीक है, and tends to associate with others, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। फिफ्टी है देखिए, तो फिफ्टी और फिफ्टी वन में ये बोलते हैं कि use the most suitable form of infinitive. देखिए he is rich today but he seems in the past, ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए फिफ्टी का वो होगा विकल्प number B, to have been poor. Fifty one है देखिए, today everyone wishes money quickly to earn money, fifty one का होगा विकल्प नंबर बी। उसके बाद है देखिए fifty four, there is no limit to the wants of man, तो फिफ्टी फोर का देखिए क्या होगा सही उत्तर, विकल्प नंबर बी। फिफ्टी फाइव है, on seeing a robber he at once reached to his pistol in his pocket, तो दोनों में क्या आना था इसमें, टू आना था। Most of the family members dissented the suggestion he made, तो यहाँ पर देखिए विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा फ्रॉम। नेक्स्ट है देखिए fifty seven, they go to school by bus, तो यहाँ पर विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। She has been since morning, she has been working since morning, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए fifty nine, we should not adopt F O U L वाला fuel means to achieve success, तो फिफ्टी नाइन का विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। सिक्सटी है देखिए, the earth is not it revolves, तो इसमें विकल्प नंबर ए सही होगा, S T A T I O N A R Y, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए तीसरा जो हमारा सेक्शन है वो है सोशल स्टडी का। इसमें देखिए सांची स्तूप किसने बनवाया था, तो ये बनाया था अशोक ने, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। कश्मीर में शालीमार और निशात बागों को किस मुगल सम्राट ने बनवाया था, तो ये बनवाया था जहांगीर ने, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट देखिए, अविश्वास प्रस्ताव संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? तो यह आपका दोनों सदनों में, विकल्प नंबर सी। मनुष्य ने सबसे पहले निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग किया? तो ये थी तांबा। अगला प्रश्न है देखिए, सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? ये करते थे पशुपति की पूजा। किस नदी को भारत में दक्षिण की गंगा कहा जाता है? तो दक्षिण की गंगा कहा जाता है देखिए ये आपका विकल्प नंबर डी, कावेरी को। वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? तो यह है 280। भूकंप का मुख्य कारण है, भूकंप का जो मुख्य कारण है देखिए विकल्प नंबर सी, विवर्तनिक बल। ठीक है, 69 है देखिए, हिमाचल के किस शहर को हिमाचल का बनारस कहा जाता है? तो छोटी काशी मंडी, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। काली मिट्टी किस फसल के बढ़ने के लिए अच्छी होती है? तो काली मिट्टी जो होती है देखिए होती है कपास के लिए। पारछू झील कहाँ पर स्थित है? यह आपके तिब्बत में। नेक्स्ट है, मैकमोहन सीमा रेखा किन देशों के बीच स्थित है? यह है भारत और चीन के बीच में। न अपील न वकील न दलील कथन किससे संबंधित था? यह था रॉलेट एक्ट से। 74 है, 1972 में हुए शिमला समझौते पर हस्ताक्षर किसने किए थे? तो ये किए थे इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो ने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? तो यह गुजरात का अहमदाबाद। ठीक है, अगला है देखिए, भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? 2005 में। प्रश्न संख्या 77 है देखिए, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध निम्न में से किससे है? तो यह पंचायती राज व्यवस्था से। निम्नलिखित में से किस क्रांति को अक्टूबर क्रांति कहा जाता है? तो ये रशियन जो रेवोल्यूशन हुआ था उसको कहा जाता है, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। भारत में प्रशासन की बुनियादी क्षेत्रीय इकाई निम्नलिखित में से क्या है? तो यह है जिला। निम्नलिखित में से किसे भारत का पहला लोकपाल नियुक्त किया गया है? न्यायाधीश पीसी घोष को भारत का पहला न्यायाधीश घोषित, सॉरी, पहला लोकपाल नियुक्त किया गया है। ठीक है, 81 है देखिए, संविधान का कौन सा संशोधन अधिनियम एक मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है? तो यह है फोर्टी सेकेंड है ना, बयालीसवां संशोधन। भारत में संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये आपके लोकसभा के अध्यक्ष। 82 का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट है देखिए, भारत अमेरिका का परमाणु करार किस नाम से जाना जाता है? तो यह है 123 समझौता। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था आपका बेलग्रेड में। ठीक है, विकल्प नंबर 1। प्रश्न संख्या 85 है देखिए, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। निर्वाचन आयोग भारत में किसके अधीन कार्य करता है? तो यह आपका गृह मंत्रालय, विकल्प नंबर ए। किस मौलिक अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय कहा है? तो ये कहा है संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया था? तो ये 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में शिक्षा का विषय किस सूची में है? तो ये प्रश्न बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है, समवर्ती सूची में, विकल्प नंबर सी इसका क्या होना था, सही उत्तर होगा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का कार्य किस वर्ष शुरू हुआ?
तो सर्वोच्च न्यायालय का जो कार्य शुरू हुआ था देखिए ये हुआ था आपका विकल्प नंबर ए 1950 में। पटन घाटी कहाँ स्थित है? तो यह लाहौल स्पीति में। प्रधान याम्योत्तर का मान जीरो, ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। सती प्रथा पर पाबंदी कब लगाई गई थी? अठारह सौ उनतीस, बी इसका सही उत्तर होगा। वेदों की ओर लौटो यह नारा किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने, विकल्प नंबर बी। मानचित्र पर जलाशयों को दिखाने के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? तो यह है नीले रंग का। नेक्स्ट देखिए, महाभारत में कुल कितने श्लोक हैं? तो ये थे एक लाख दस हजार, यहाँ पर विकल्प में नहीं है, तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो ये किया गया था चौदह बैंकों का, जब किसने किया था? इंदिरा गांधी ने, जो उस वक्त की प्रधानमंत्री थी भारत की, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, लुम्बिनी में किसका जन्म हुआ था? तो ये हुआ था गौतम बुद्ध का पाँच सौ तिरसठ में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में कपास मिलों की सबसे अधिक संख्या कहाँ पर है? तो ये मुंबई में है, ठीक है। पहले अब जो आपका अहमदाबाद था वो अब दूसरे नंबर में चला गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कांडला बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो यह है विकल्प नंबर ए, देखिए गुजरात में। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति को कहा जाता है, तो उसे कहते हैं परिक्रमण। एक सौ तीन है देखिए, लैप्स नीति प्रारंभ किसने किया? नीति का प्रारंभ किसने किया था? ये किया था विकल्प नंबर बी लॉर्ड डलहौजी ने। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया? तो विकल्प नंबर ए लॉर्ड लिटन के द्वारा। नेक्स्ट है देखिए, भारत के राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु कितनी है? एक सौ पाँच है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी थर्टी फाइव। मेरिनी एक प्रजाति है, तो मेरिनी किसकी प्रजाति है? देखिए यह है विकल्प नंबर डी भेड़ की प्रजाति। भरतनाट्यम किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो यह है आपका तमिलनाडु का। कौन सा अप्रत्यक्ष कर नहीं है? सेवा कर अप्रत्यक्ष कर नहीं है। एक सौ नौ है, राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी का गठन कब हुआ था? 1948 में। एक सौ नौ का विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, चौवालीसवें संशोधन अधिनियम संशोधन द्वारा किस अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटाया गया है? तो यह संपत्ति का अधिकार। एक सौ दस का विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। संविधान का परिचय देता है या देती है कौन? तो यह है प्रस्तावना। एक सौ ग्यारह का देखिए डी होगा, और प्रस्तावना को ही क्या कहा जाता है? संविधान की आत्मा कहा जाता है। नगर निगम और पंचायत के चुनाव कौन करवाता है? तो यह है राज्य निर्वाचन आयोग, ठीक है। डाइट किस देश की संसद है? तो डाइट जो देश की संसद की है जापान की। नेक्स्ट देखिए, पैगोड ब्लैक पैगोडा स्थित है, तो यह है विकल्प नंबर बी कोणार्क में। नेक्स्ट देखिए, बाबा कांशीराम को पहाड़ां दी बुलबुल उपाधि किसने दी थी? तो ये दी थी सरोजिनी नायडू में। नेक्स्ट है, नरोरा परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है विकल्प नंबर बी उत्तर प्रदेश में। नीति आयोग है, तो नीति आयोग है एक परामर्शदायी निकाय। भारत में कौन सा राष्ट्रीय क्षेत्र राष्ट्रीय आय का सबसे बड़ा स्रोत है? तो ये आपका विकल्प नंबर सी सेवा।
भारतीय संविधान की धारा सत्रह से क्या अभिप्राय है? विकल्प नंबर डी देखिए, उपरोक्त सभी छुआछूत का व्यवहारिक अपराध है, छुआछूत का चलन वर्जित है या फिर छुआछूत समाप्त कर दिया गया है। विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। 120 है देखिए, अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले वनों को क्या कहते हैं? तो उन्हें कहा जाता है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। विकल्प नंबर ए। आखिरी जो सेक्शन है देखिए जनरल नॉलेज का, वो हम देख लेते हैं। एक सौ इक्कीसवां प्रश्न है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है? तो यह आपका विकल्प नंबर ए, संविधान संशोधन से। नागालैंड के लोक नृत्य का नाम क्या है? नागालैंड का जो लोक नृत्य है देखिए वो है चोंग। विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। 123 है देखिए, रुपए चिन्ह की रचना किसने की? 123 का जो प्रश्न है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा उदय कुमार, विकल्प नंबर बी। आशा की धातु किसे कहा जाता है? तो आशा की धातु कहा जाता है देखिए यूरेनियम को। नेक्स्ट है 125, हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो इसका जो नाम रख दिया गया है देखिए बदलाव, विकल्प नंबर बी। हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी बल घाटी है, ठीक है, विकल्प नंबर बी सही होगा। टांकरी क्या है? तो टांकरी जो है देखिए एक प्रकार की लिपि है ये। हिमाचल प्रदेश व कुछ अन्य राज्यों में प्रचलित बेगार प्रथा से क्या तात्पर्य है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर बी, मजदूरी दिए बिना जबरन कार्य करवाना। एक सौ उनतीसवां है देखिए, नाहन शहर की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी करम प्रकाश जी ने। विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, मकोड़ी जोत किस जिले में स्थित है? मकोड़ी जोत जो है देखिए विकल्प नंबर ए कांगड़ा में। नेक्स्ट है, कनेक्टिंग इंडिया निम्नलिखित में से किसकी टैगलाइन है? तो ये है बीएसएनएल, कनेक्टिंग इंडिया, विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखिए 132, सन 2009 में भारत का सर्वोच्च शांतिकाल वीरता पुरस्कार अशोक चक्र निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत प्रदान किया गया है? तो यह विकल्प नंबर बी नज़ीर अहमद वानी को। एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है, सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? तो ये 1901 में दिया गया था। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के प्राचीनतम निवासी कौन थे? ये विकल्प नंबर ए कोल। शब्द संक्षेप आईआरडीए में डी किसे रिप्रेजेंट करता है? तो देखिए 135 का जो विकल्प नंबर सी है सही उत्तर होगा डेवलपमेंट। नेक्स्ट है, भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो जो प्रधानमंत्री थे ब्रिटेन के देखिए वो थे क्लेमेंट एटली, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। 137 है, पंचम वेद किस ग्रंथ को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है महाभारत को, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। एक सौ अठतीस है देखिए, मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये यूएसए से लिए गए हैं, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। एक सौ उनतालीसवां है, सात बहनें नाम से पर, कौन प्रसिद्ध हैं? तो ये है पूर्वोत्तर के राज्य। पठार से क्या अभिप्राय है? एक सौ चालीसवें का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर सी ऊंचे धरातल वाली जमीन का चौड़ा विस्तार। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश राज्य सड़क परिवहन द्वारा ग्रीन कार्ड धारकों को एचआरटीसी बसों में कितने प्रतिशत की छूट दी जाती है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए 25%।
नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में लोकमित्र केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा काम करते हैं? तो ये सभी काम करते हैं, बिजली के बिल भी जमा करते हैं, पानी के बिल भी और जमाबंदी की प्रतिलिपि भी निकालते हैं। नेक्स्ट है देखिए, हाटकोटी, निचार और सरहन के बीच क्या समानता पाई जाती है? तो यह है देवी की पूजा का स्थान, विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट है, कयांग, बाक्यांग और ब्यांगचू किस जिले के नृत्य हैं? तो 144 का जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, किन्नौर। कल्याण सोना, सोनालिका और आर आर इक्कीस किस फसल की किस्में हैं? 145 का विकल्प नंबर ए, गेहूं। जबकि एक सौ छियालीसवां प्रश्न है देखिए, भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, पंद्रह। मेक इन इंडिया का लोगो क्या है? तो ये है विकल्प नंबर डी, शेर। किस महाद्वीप से तीनों काल्पनिक रेखाएं कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा गुजरती हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, अफ्रीका। अगला प्रश्न है देखिए, एलईडी का पूर्ण रूप क्या है? तो एलईडी का जो पूर्ण रूप है देखिए वो है विकल्प नंबर एक, लाइट एमिटिंग डियोड डायोड। ठीक है, तो एक सौ उनचास का ए सही उत्तर होगा। एक सौ पचासवें का जो सही उत्तर होगा देखिए, और ये आखिरी प्रश्न है, वो है भारत में वस्तु और सेवा कर कब शुरू किया गया था? गुड्स एंड सर्विस टैक्स मतलब जीएसटी। तो ये किया गया था एक जुलाई 2017 को। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे 150 प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कहीं गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं, ताकि सब लोगों तक सही जानकारी मिल सके। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।